Welcome to our channel Astro with Manoj. आज हम आपको कुंडली में षष्ठ भाव से जातक को क्या परिणाम मिलते हैं और छठे भाव में बैठे कौन से ग्रह जातक को क्या क्या नतीजे देते हैं। कुंडली में छठे भाव से दुर्घटना, रोग, शत्रु, मानसिक उत्पीड़न, मामा और दुर्भाग्य के बारे में छठे भाव से हमें पता चलता है। यदि कुंडली में छठा भाव पीड़ित अवस्था में हो तो ऐसा जातक रोगी हो सकता है। उसके शत्रु भी अधिक मात्रा में हो सकते हैं। छठे भाव से जातक को क्या नतीजे मिलेंगे उसके लिए भाव, कारक, स्वामी और वहाँ पर बैठे हुए ग्रह उस और उस भाव पर दृष्टि डालने वाले ग्रह और उनके अधिपति पर भी हमें ध्यान देना चाहिए। आज हम आपको बताएँगे कि छठे भाव में बैठे विभिन्न ग्रह जातक को जीवन में क्या परिणाम देते हैं। यदि कुंडली में छठे भाव में सूर्य बैठा हो तो ऐसा जातक एक सफल और एक प्रसिद्ध व्यक्ति होता है। ऐसा जातक एक सफल राजनीतिज्ञ भी हो सकता है। यदि कुंडली में छठे भाव में सूर्य नीच अवस्था में, पीड़ित अवस्था में या शत्रु राशि में हो तो ऐसे जातक को वो रोगी बना देता है। यदि कुंडली में सूर्य छठे भाव में बली अवस्था में हो, यानी कि मित्र राशि उच्च राशि में हो, तो ऐसा जातक एक उत्तम प्रशासक, धनी और अपने सभी प्रयासों में उसे सफलता मिलती है। यदि कुंडली में छठे भाव कुंडली में छठे भाव पर जब चंद्रमा स्थित हो तो ऐसे जातक का स्वास्थ्य बचपन में भी खराब रहता है। यदि चंद्रमा छठे भाव में भली अवस्था में हो तो ऐसा जातक निरोगी और हर प्रकार से उसे सफलता मिलती है। यदि चंद्रमा छठे भाव में पाप प्रभाव में हो तो ऐसे जातक को फेफड़ों के संबंधित रोग परेशान करते हैं। यदि कुंडली में छठे भाव में मंगल स्थित हो तो ऐसा जातक एक अच्छा राजनीतिज्ञ, शासक, एक सफल व्यक्ति के तौर पर जाना जाता है। ऐसा जातक कामुक प्रवृत्ति का भी होता है। उसे अपने निकट संबंधियों से भी कष्ट होगा। यदि मंगल छठे भाव में पीड़ित अवस्था में हो तो ऐसे जातक को जीवन में दुर्घटना का भय रहता है। उसे कारोबार में हानि और कर्मचारियों से भी कष्ट रहता है। यदि कुंडली में छठे भाव में बुध स्थित हो तो ऐसे जातक को की शिक्षा में रुकावट जरूर होती है। ऐसा जातक एक सम्मानित व्यक्ति परंतु झगड़ालू किस्म का होता है।
यदि कुंडली में बुध क्रूर ग्रह हो, राहु, शनि, मंगल द्वारा दृष्ट हो तो ऐसे जातक का स्वास्थ्य खराब रहता है। उसे मानसिक कष्ट से भी गुजरना पड़ता है। ऐसा व्यक्ति आलसी भी होता है। यदि कुंडली में छठे भाव में बृहस्पति स्थित हो तो ऐसे जातक को शत्रु परेशान करते हैं। ऐसे जातक का भाग्य <clears throat> उसका साथ नहीं देता। ऐसा जातक हर काम में सुस्त और असमानित व्यक्ति होता है। यदि बृहस्पति छठे भाव में पीड़ित अवस्था में हो तो जातक का स्वास्थ्य प्राय खराब रहता है। यदि छठे भाव में शुक्र स्थित हो तो ऐसा जातक स्त्रियों में प्रिय होता है। ऐसे जातक के शत्रु नहीं होते। यदि शुक्र यहाँ पीड़ित अवस्था में हो तो ऐसा जातक कामुक स्वभाव वाला होता है, जिससे उसके स्वास्थ्य पर भी बुरा असर पड़ता है। यदि कुंडली में शनि छठे भाव में हो तो ऐसा जातक साहसी होता है, वे अपने शत्रु पर विजय पाता है। ऐसा जातक झगड़ालू किस्म का हठी इंसान होता है, वे खाने पीने का भी शौकीन होता है। यदि शनि यहाँ पीड़ित अवस्था में हो तो ऐसा जातक, ऐसे जातक को बीमारी से परेशानी होती है, उसे कभी कभी ऑपरेट भी कराना पड़ सकता है, उसे मानसिक परेशानी भी तंग कर सकती है। यदि शुभ अवस्था में शनि हो तो ऐसा जातक ठेकेदारी में और खनन के कार्य में बहुत कामयाबी प्राप्त करता है। यदि छठे भाव में राहु स्थित हो तो ऐसे जातक की आयु लंबी होती है। ऐसे जातक के पास धन की कोई कमी नहीं होती। यदि राहु पर चंद्रमा या शनि की दृष्टि या युति हो तो ऐसे जातक को बीमारी मानसिक वाली परेशान करती है। यदि छठे भाव में केतु स्थित हो तो ऐसा जातक अपने शत्रुओं पर विजय प्राप्त करेगा। जातक एक प्रसिद्ध व्यक्ति होगा। ऐसे जातक की इंट्यूशन भी काम करती है। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो please share, like and subscribe our channel. Thank you for watching.